गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके प्यारे से YouTube channel study circle two point zero में। सो दोस्तों, हम लोग पढ़ रहे हैं Applied Physics फर्स्ट और Applied Physics फर्स्ट में हमारा चल रहा है चैप्टर नंबर सिक्स, ठीक है। और चैप्टर नंबर सिक्स में हम लोग आज स्टडी करेंगे दोस्तों द्रव के मुक्त पृष्ठ की आकृति, ठीक है। किसकी? द्रव के मुक्त पृष्ठ की, ठीक है। मुक्त पृष्ठ होता है दोस्तों फ्री सरफेस, ठीक है, फ्री सरफेस ऑफ लिक्विड, इसकी क्या आकृति रहेगी, ठीक है, इसके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। और इसके पहले जो लेक्चर आया था मैंने उसमें आपको कोहेजन फोर्स और आपका जो एडहेशन फोर्स होता है यानी ससंजन बल और असंजन बल ये बता दिया था, ठीक है। ससंजन बल क्या होगा, एक ही मटेरियल के दो मॉलिक्यूल्स के बीच लगेगा, और जो आपका असंजन बल होगा वो किन्हीं दो मटेरियल के विपरीत मॉलिक्यूल्स के बीच लगेगा, यानी एक कांच का है तो एक वाटर का होगा, उनके बीच जो लगेगा। और कोहेजन में वाटर वाटर के बीच, मरकरी मरकरी के बीच और ग्लास ग्लास के बीच, ठीक है। और सरफेस टेंशन भी मैंने आपको बताया था, यूनिट एरिया पर लगने वाले फोर्स को हम लोग सरफेस टेंशन कहते हैं, ठीक है। चलिए तो अब बात करते हैं हम आज के टॉपिक की। आज हमें पढ़ना है द्रव के मुक्त पृष्ठ की आकृति। तो दोस्तों मुक्त पृष्ठ क्या होता है सबसे पहले ये समझाते हैं हम आप लोगों को। थ्योरी नोटेड है, नोट कर लेना, लेकिन पहले अच्छे से इसको समझ गए, ठीक है, क्योंकि ये थ्योरिकली जो थ्योरेटिकली है पूरा पोर्शन, तो इसमें अगर मैं थ्योरी नोट करूँगा तो बहुत टाइम लगेगा। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि पहले इसको समझें और जो थ्योरी लिखी हुई है उसको नोट कर लें, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले समझते हैं द्रव का मुक्त पृष्ठ क्या होता है। तो दोस्तों जैसे आपका कोई बर्तन है और उस बर्तन में आप जब किसी भी लिक्विड को भर देते हैं यानी द्रव को भर देते हैं, जैसे ये कोई लिक्विड है आपका बर्तन है, ठीक है, इसमें आप लिक्विड को फिलअप कर देते हैं। मान लीजिए आपने लिक्विड को फिलअप कर दिया इस तरीके से, ठीक है, लिक्विड को आपने फिलअप कर दिया। तो दोस्तों जब लिक्विड आपका किसी भी बर्तन में भर जाता है तो उसका जो ऊपरी सतह होता है, जो ऊपरी सतह होता है यानी ऊपरी सरफेस जो होता है, उसे हम क्या कहते हैं, मुक्त पृष्ठ कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? मुक्त पृष्ठ कहते हैं, ठीक है ना। तो इसकी आकृति कैसी होगी उसे हमें पढ़ना, ठीक है। तो आप पहले एक पॉइंट नोट कर लीजिए कि दोस्तों जो मुक्त पृष्ठ होता है यानी जो फ्री सरफेस होता है आपका, फ्री सरफेस ऑफ लिक्विड, ठीक है, ये फ्री सरफेस ऑफ लिक्विड होता है, ठीक है। ये दोस्तों दो बातों पर डिपेंड करता है, पहला ससंजन बल और दूसरा आपका आसंजन बल, ठीक है। दो चीज़ों पर ये आपका डिपेंडेड होता है। ससंजन मतलब कोहेजन और असंजन मतलब आपका एडहेशन, ठीक है। ये दो चीज़ों पर दोस्तों डिपेंड करेगा आप लोगों का जो भी आपका मुक्त पृष्ठ होगा, फ्री सरफेस होगा, और वो भी लिक्विड का, ठीक है। तो इतनी चीज़ आप नोट करेंगे। चलिए तो ये मुक्त पृष्ठ के बारे में एक पॉइंट मैंने जो नोट किया वो ये है, मुक्त पृष्ठ जो होता है दोस्तों उसकी जो आपकी आकृति होती है वो क्या होता है आपका, उसके बीच लगने वाले ससंजन और आपका असंजन बल पर निर्भर करता है। बिल्कुल सही बात है जो मैंने आपको बताई कि अब ये कैसे निर्भर करता है, तो वो हम जब आगे एग्जाम्पल देखेंगे तो वहाँ आपको मैं अच्छे से क्लियर करूँगा। पहले आप ये पॉइंट जो है हैशटैग लगा करके यहाँ से लिख लीजिए। द्रव के जो मुक्त पृष्ठ की आकृति होती है, यानी कि जो आपका आ, कहते हैं आकृति किसका दोस्तों, मुक्त पृष्ठ, यानी जो फ्री सरफेस का जो आपका आकृति रहेगा, ठीक है, वो किन किन चीज़ों पर निर्भर करेगा, दो पर, एक ससंजन बल और दूसरा असंजन बल, ठीक है। चलिए अब दोस्तों आपको सबसे पहले पढ़ना है किसके बारे में, जब कांच के बर्तन में क्या है आपका दोस्तों जल भरा हो, ठीक है, क्या भरा हो, जब कांच के बर्तन में जल भरा हो मतलब पानी भरा हो, ठीक है। तो ये पहली कंडीशन है आप लोगों की दोस्तों। अब इसमें हम देखेंगे कि जब हम किसी भी कांच के गिलास में अगर पानी भरते हैं तो जो आपका लिक्विड का फ्री सरफेस होगा वो कैसे होगा, ठीक है। चलिए, तो ये मैंने कांच का गिलास ले लिया। ये दोस्तों मान लीजिए कांच का गिलास या कोई बर्तन आप मान लीजिए, ये बर्तन है, ठीक है, इस तरीके से। अब दोस्तों जब मैं यहाँ से इसमें वाटर फिलअप करूँगा तो देखिए मैंने ये वाटर फिलअप कर दिया इस तरीके से, ये मैंने वाटर भरा, ऐसे ही तो भरेंगे हम लोग। चलिए ये क्या है दोस्तों, वाटर है, और ये क्या है, ग्लास। हम ग्लास में वाटर भर रहे हैं, ये पहली कंडीशन है, अच्छे से नोट करना, क्योंकि फ्री सरफेस जो है अलग अलग लिक्विड के लिए अलग अलग होता है। तो आपको तीन पढ़ने हैं केवल और केवल, ठीक है। पहला क्या है, ग्लास के जब हम किसी भी पात्र में, किसी भी बर्तन में क्या करेंगे हम लोग दोस्तों, वाटर फिलअप करेंगे तो होगा क्या दोस्तों, जो आपका ये वाटर है, ये वाटर क्या होता है, किनारों पर इस तरीके से चढ़ जाता है, ऐसे यहाँ भी ये ऐसे चढ़ जाएगा, ऐसे आपने देखा होगा। अगर हम कभी भी ग्लास में जो है पानी भर करके रख दें तो ये वाटर इस तरीके से जो है चढ़ जाता है किनारों पर। यहाँ तो वैसे का वैसा ही रहेगा, लेकिन यहाँ थोड़ा सा ऐसे चढ़ जाता है। अब हो ऐसा क्यों होता है दोस्तों, तो ये कोहेजन और आपका एडहेसन फोर्स के कारण ही होता है। देखना कैसे, पहले जो आपका ये दोस्तों बर्तन था इस तरीके से था और इसमें लिक्विड आपका इस तरीके से फिलअप था इस तरीके से, ठीक है। अब होता क्या है कि दोस्तों जो वाटर वाटर के मॉलिक्यूल्स के बीच आपका कौन सा फोर्स लग रहा है, आपका दोस्तों जो कोहेजन फोर्स लग रहा है, ठीक है, कौन सा फोर्स लग रहा है, कोहेजन फोर्स लग रहा है दोस्तों, वो आप लोगों का कम होता है किसके बीच, ग्लास और वाटर के बीच लगने वाले आपके एडहेसन फोर्स से। सो इसलिए होता क्या है, एडहेसन फोर्स की वैल्यू ज़्यादा है, इसलिए ग्लास के मॉलिक्यूल्स वाटर के मॉलिक्यूल्स को ऐसे खींच लेते हैं ऊपर की ओर। ये ग्लास है ना, ये ग्लास की सरफेस है, तो ये वाटर के मॉलिक्यूल्स को खींच लेंगे ऊपर की ओर, तो ये खींच लेंगे तो ये इस तरीके से खींच जाएंगे, यहाँ भी खींच जाएंगे इस तरीके से। तो इस तरीके से क्या हो जाता है, इसका शेप बन जाता है, इस तरीके से शेप बनता है दोस्तों, और इस शेप को हम कहते हैं अवतलाकार, ठीक है। क्या कहते हैं, अवतलाकार। इस तरीके का शेप बनता है ऐसे, ठीक है, और इस शेप को हम कहते हैं अवतलाकार शेप।
कौन सा शेप कहेंगे? अवतलाकार, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें आपको जो है यहाँ पर नोटेड हैं, आप चाहें तो नोट कर सकते हैं। क्या नोट है यहाँ पे? यहाँ पे लिखा हुआ है जब कांच के बर्तन में पानी भरा जाता है तो पानी का स्तर किनारों से थोड़ा ऊपर उठ जाता है। देखिए किनारों से थोड़ा ऊपर उठ गया, ठीक है। अब आगे पढ़िए, जिससे इसके मुक्त पृष्ठ की आकृति अवतलाकार होती है। अवतलाकार मतलब इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। चलिए आगे बोला है इसका कारण क्या है? कांच और पानी के अणुओं के बीच, तो कांच और ये वाटर के बीच लगने वाले आसंजक बल यानी कि दोस्तों आपका एडहेशन फोर्स का पानी के अणुओं के बीच यानी वाटर वाटर के अणुओं के बीच, वाटर वाटर के मॉलिक्यूल्स के बीच, ठीक है, लगने वाले ससंजक बल से ज़्यादा होना है। तो मतलब क्या है, आपका जो एडहेशन फोर्स है, आपका कांच और वाटर के बीच जो लग रहा फोर्स है वो वाटर वाटर के मॉलिक्यूल से ज़्यादा है, इसलिए वाटर को अपनी ओर खींच लेता है, तो ये वाटर किनारों पर चढ़ जाता है, ठीक है। तो ये कंडीशन आपको याद रखनी है। और ये कंडीशन अगर आपके ऑप्शन में जैसे पूछ ली जाए, आपसे बोला जाए कि जब कांच के बर्तन में पानी को भरा जाता है तो उसके मुक्त पृष्ठ की आकृति कैसी होती है, तो आप बोलेंगे अवतलाकार, ठीक है। कैसी बोलेंगे आप? अवतलाकार, ठीक है। चलिए नोट कर लीजिए दोस्तों इसको अच्छे से। और अब हम दूसरी कंडीशन पढ़ते हैं, अगर इसी कांच में हम मरकरी भर दें तो क्या होगा। नोट कर लीजिए जल्दी से या स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलिए अब ये आगे डायग्राम है तो इसको थोड़ा सा आप स्क्रीनशॉट इसका भी ले लीजिए। ये देखिए वाटर पहले इस तरीके से था और ये ग्लास था, और फिर then after ये वाटर आपका इस तरीके से चढ़ जाता है, ठीक है। रीज़न क्या है, आपका एडहेशन फोर्स ज़्यादा है कोहेजन से। एडहेशन फोर्स कहाँ लगेगा? ग्लास और वाटर के मॉलिक्यूल्स के बीच, और कोहेजन लगेगा आप लोगों का ग्लास और ग्लास सॉरी आपका जो है हाँ वहाँ भी लगेगा, लेकिन हम यहाँ लेकर के चलते हैं वाटर और वाटर के बीच, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा नोट करिए जल्दी से। चलिए अब हमारी दूसरी कंडीशन है दोस्तों, जब हम क्या करेंगे, कांच में मरकरी को फिलअप करेंगे। और ये पहले वाले का ही एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जो कि मैंने आपको बोला था, ठीक है। आकृति कैसी होगी दोस्तों? अवतलाकार होगी। तो वही पॉइंट है, नोट कर लीजिए। जब द्रव व कांच के बीच आसंजक बल ज़्यादा होगा, ठीक है, किसके बीच? द्रव के ससंजक बल से, तो मुक्त पृष्ठ आपका अवतलाकार होगा। वही पॉइंट है जो मैंने अभी जस्ट आप लोगों को बताया, ठीक है। चलिए अब दोस्तों दूसरी कंडीशन क्या है, तो चलिए इसको समझते हैं दोस्तों। यदि कांच के गिलास में पारा भर दिया जाए यानी मरकरी फिलअप कर दी जाए तब क्या होगा। चलिए पहले इसको समझिए फिर नोट कर लेना। ये दोस्तों आपका कांच का गिलास है, किसका गिलास है? आपका कांच का गिलास है, ठीक है। चलिए अब इस कांच के गिलास में हमने मरकरी को फिलअप कर दिया, एच जी को। किसको फिलअप कर दिया? एच जी को फिलअप कर दिया। तो हम पहले एच जी तो ऐसे ही फिलअप करेंगे, ऐसे बिल्कुल प्लेन रहेगा स्टार्टिंग में, तो प्लेन रहेगा ऐसे, ये मैंने मरकरी पूरे में फिलअप कर दी, ठीक है। अब दोस्तों बाद में होता क्या है कि आपका यहाँ मरकरी है तो मरकरी के मॉलिक्यूल्स के बीच लगेगा कोहेजन फोर्स, और ग्लास और मरकरी, ये देखिए मरकरी है एच जी, और ये आपका जो सरफेस है ये वाला, ये किसका है, ग्लास का, ठीक है। तो दो मटेरियल है, एक तो ग्लास और दूसरा मरकरी। तो यहाँ जो अंदर आपका दोस्तों मरकरी फिलअप है उसके मॉलिक्यूल्स के बीच लगेगा आपका कोहेजन फोर्स, ठीक है। और मरकरी, ये देखिए मरकरी और आपका जो ग्लास है, क्योंकि दोनों कांटेक्ट में होंगे कि नहीं होंगे, बिल्कुल होंगे, यहाँ भी कांटेक्ट में होंगे, तो वहाँ कौन सा फोर्स लगेगा आपका, एडहेशन फोर्स लगेगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ क्या होता है, कोहेजन फोर्स आपका क्या होता है, ज़्यादा होता है एडहेशन फोर्स के कारण, यानी कि वाटर के मॉलिक्यूल्स के बीच जो फोर्स लगता है वो ज़्यादा होता है। इसलिए क्या होता है कि जो भी वाटर के मॉलिक्यूल्स है वो अंदर की ओर खिंच जाते हैं, इस तरीके से अंदर की ओर, यहाँ भी अंदर की ओर चले जाएंगे, यहाँ भी अंदर की ओर। तो होगा क्या दोस्तों, थोड़ा सा यहाँ देखना, अलग डायग्राम हम बना देते हैं। जो वाटर का सरफेस पहले इस तरीके से बिल्कुल प्लेन था, वो किनारों पर दोस्तों थोड़ा सा ऐसे हो जाता है, ऐसे, ठीक है, इस तरीके से यहाँ भी अंदर की ओर चला जाएगा, ठीक है, अंदर की ओर ऐसे, ठीक है, यहाँ तक रहेगा आपका मरकरी। यहाँ कैसा हो जाता है, ऐसे हो जाता है। पहले बिल्कुल प्लेन था ऐसे, लेकिन अब थोड़ा अंदर चला जाता है। क्यों? क्योंकि अंदर वाटर के मॉलिक्यूल, आपका मरकरी है तो मरकरी के मॉलिक्यूल्स खींच रहते हैं इस तरीके से अंदर की ओर, ठीक है। तो ये इसका जो शेप बन जाता है ऐसे बन जाता है, ठीक है। तो इसे हम कहते हैं दोस्तों उत्तलाकार, ठीक है। कैसे कहते हैं, उत्तलाकार, ठीक है। रीज़न क्या है, रीज़न है मरकरी के बीच लगने वाला जो ससंजन बल है वो आपका कांच और मरकरी के बीच लगने वाले आसंजन बल से ज़्यादा होता है। इसलिए क्या कहते हैं, वो आपका जो ग्लास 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 हो गया और जो मरकरी है तो मरकरी के मॉलिक्यूल्स क्या करते हैं, आपस में एक दूसरे को बहुत ज़्यादा से अच्छे से खींचते, बहुत आकर्षण करते हैं एक दूसरे पर। तो ऐसे ही आपका जो मॉलिक्यूल्स है वो अंदर की ओर भाग आते हैं ऐसे ऐसे, ठीक है। तो किनारों पर ये थोड़ा सा क्या हो जाता है आपका नीचे की ओर दब जाता है, ठीक है ना। हालांकि उसमें ये ऊपर उठ गया था, लेकिन ये आपका जो पहले सरफेस था उससे थोड़ा अंदर की ओर क्या होता है, दब जाता है, ठीक है। तो रीज़न क्या है मैंने बता ही दिया। अब आप थ्योरी नोट करना चाहें तो कर लीजिए। थ्योरी क्या है दोस्तों आपकी, लिखा हुआ है जब कांच के गिलास में पारा को भरा जाता है तो पारे का तल किनारों पर नीचे उतर आता है, जैसा कि मैंने बता दिया, ठीक है। और ये क्यों होता है, तो लिखा है इसका कारण क्या है, पारे के अणुओं के बीच लगने वाले ससंजन यानी कि कोहेजन फोर्स का कांच व पारे के बीच लगने वाले आसंजन यानी एडहेशन फोर्स से ज़्यादा होना है। ज़्यादा फोर्स कहाँ है आपका, आपका है दोस्तों मरकरी में, ठीक है। और यहाँ जो सरफेस पर वर्क करेगा फोर्स वो कम है, इसलिए ये मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, अंदर की ओर भाग आते हैं ऐसे। देखिए ये इस तरीके से टिल्ट हो जाता है, ठीक है। ये उत्तलाकार आकृति होती है आपकी, और ये रीज़न है आपका कोहेजन और एडहेशन, ठीक है। और एक नोट पॉइंट याद रख लेना, जब आपका क्या होगा, द्रव और कांच के बीच लगने वाला जो आपका आसंजक बल होगा यानी एडहेशन फोर्स होगा, वो आपका द्रव यानी लिक्विड के बीच लगने वाले कोहेजन फोर्स से कम होगा, तो मुक्त पृष्ठ आपका उत्तलाकार बनेगा, ठीक है। तो चलिए ये पॉइंट आप लोग नोट करिए, ये पहले फिगर बना लीजिए जल्दी से या स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों।
ठीक है। क्या करिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर आपको जो मैंने पॉइंट बोला यहाँ नोटेड भी है, तो इसको क्या करिए, इसको भी जल्दी से नोट करिए। वही पॉइंट है जो मैंने बोला है आपको, जब द्रव व कांच के बीच आसंजक बल द्रव के अणुओं के ससंजक बल से कम हो तो मुक्त पृष्ठ उत्तलाकार होता है, ठीक है। चलिए अब दोस्तों तीसरी कंडीशन हमें पढ़नी है, जब चांदी के पात्र में हम क्या करते हैं, किसी भी लिक्विड को भर देते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, चांदी के पात्र में किसी भी लिक्विड को भर देते हैं तो होता क्या है दोस्तों, ये आपका चांदी का पात्र मतलब सिल्वर का, ठीक है, और इसमें किसी भी लिक्विड को अगर हमने इस तरीके से फिलअप करा तो क्या होता है दोस्तों कि आपका जो ये चांदी का पात्र है और जो आपका ये यहाँ लिक्विड भरा हुआ है, यानी कि बीच जो आपका कोहेजन एडहेसन फोर्स होगा, जैसे लिक्विड है तो लिक्विड के बीच कौन सा फोर्स लगेगा, कोहेजन फोर्स लगेगा, और यहाँ सिल्वर यानी चांदी और इस आपका लिक्विड के बीच जो फोर्स लगेगा वो आपका क्या होगा, आपका एडहेसन फोर्स होता है। तो दोस्तों यहाँ पर कोहेजन और आपका एडहेसन दोनों बराबर हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, दोनों बराबर हो जाते हैं। सो इसलिए जो इसका आपका आकृति होता है वो बिल्कुल लीनियर होता है, इस तरीके से बिल्कुल लीनियर मतलब एक बिल्कुल रेखा में होता है, ठीक है। उसमें कोई चेंज नहीं आता, ना वो आपका इस तरीके से ऊपर चढ़ता है ऐसे और ना ही वो नीचे आता है इस तरीके से, ठीक है। तो ये आपको याद करना है, कब होगा, जब आपका किसी भी चांदी के पात्र में, यानी चांदी समझते हैं सिल्वर, उसमें भरा होगा, ठीक है। तो ये आप लोग नोट कर लीजिए। ये देखिए वही है, चांदी के पात्र व द्रव के बीच आसंजक बल द्रव के अणुओं के बीच ससंजक बल के बराबर होता है, जिससे मुक्त पृष्ठ समतलाकार होता है, ठीक है, या लीनियर आप कह सकते हैं, समतल मतलब बिल्कुल प्लेन होता है, नो चेंज, ठीक है। तो ये आप लोग नोट कर लीजिए इस तरीके से, ठीक है। ये रहा आप लोगों का, ठीक है, ये लिक्विड था और ये सिल्वर का आपका बर्तन है, चांदी का, ठीक है। चलिए तो ये नोट करिए जल्दी से। अब हम बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक की ओर, और next topic very very most important है आप लोगों का, संपर्क कोण, यानी कि आपका क्या है दोस्तों, एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट, ये क्या होता है। तो दोस्तों अब तीसरा जो टॉपिक है आपका वो है संपर्क कोण, जिसे हम कहते हैं दोस्तों angle of contact. Angle of contact ये क्या होता है, ठीक है। तो इसको अच्छे से समझना। अभी मैंने दोस्तों आपको क्या है, लिक्विड के फ्री सरफेस की तरह तरह की आकृति बताई थी, ठीक है, उत्तलाकार भी, अवतलाकार भी, और एक बिल्कुल प्लेन यानी समतल। तो संपर्क के जो कोण होता है दोस्तों वो क्या होता है उसको थोड़ा सा समझना। ये कोई पात्र है आपका, ठीक है, और ये लिक्विड का सर लिक्विड था, लिक्विड का जो प्लेन सरफेस था ऊपर का, उसका आकृति किस तरीके का था, आपकी तीन आकृति मैंने बताई थी इस तरीके से, पहला, दूसरा ऐसे और तीसरा ऐसे। तो कोई मैं एक ले लेता हूँ, सपोज मैंने दोस्तों मान लीजिए पहला वाला ले लिया, ये देखिए मैंने पहला वाला ले लिया इस तरीके से, और ये दूसरा वाला है मान लीजिए इस तरीके से, ये दूसरा वाला है, और ये तीसरा वाला मैं ले रहा हूँ इस तरीके से, ठीक है ना, ये तीसरा वाला है, ठीक है। ये फ्री सरफेस है आपका, ये फ्री सरफेस है, ये फ्री सरफेस है, और ये आपका क्या है, बर्तन है। तो दोस्तों संपर्क कोण क्या होता है, यदि हम लोग क्या करें दोस्तों, बर्तन की सरफेस पर यानी बर्तन की सतह पर एक काल्पनिक रेखा खींच दें दोस्तों अंदर की ओर। ये देखिए मैंने अंदर की ओर एक काल्पनिक रेखा खींच दी इस तरीके से, आप यहाँ भी खींच सकते हैं, मैंने एक काल्पनिक रेखा खींच दी। चलिए मैं दूसरे पेन से आपको दिखा देता हूँ। जब हम लोग दोस्तों बर्तन की सतह पर कोई काल्पनिक रेखा खींच दें अंदर की ओर ऐसे, और यहाँ भी आप दिखा सकते हैं। और दोस्तों जो आपका लिक्विड का फ्री सरफेस है उस पर भी आप क्या करें, एक स्पर्शी रेखा खींचें अंदर की ओर। तो यहाँ हम ऐसे खींचेंगे, मतलब उसको स्पर्श करता हुआ ऐसे यहाँ खींचेंगे, ठीक है। तो इन दोनों आपकी काल्पनिक रेखाओं के बीच जो दोस्तों एंगल बनता है, ये ये जो एंगल बनता है, यही एंगल आपका क्या कहलाता है, एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट कहलाता है, ठीक है। इसे मैंने थीटा मान रखा है तो इसे ही एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट कहते हैं। तो क्या होगा, बर्तन की सतह पर अंदर की ओर तथा लिक्विड के फ्री सरफेस यानी मुक्त पृष्ठ पर अंदर की ओर कोई काल्पनिक रेखा खींची जाए तो इन दोनों काल्पनिक रेखाओं के बीच बनने वाला जो कोण होता है वो आपका एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट यानी संपर्क कोण होता है, ठीक है। अब हम यहाँ खींचेंगे तो कैसे खींचेंगे, यहाँ ये बर्तन हो गया, यहाँ देखिए अंदर की ओर, यहाँ भी अंदर की ओर, और यहाँ फ्री सरफेस कैसा है, यहाँ फ्री सरफेस ऐसा है तो ऐसे खींचेंगे काल्पनिक रेखा, यहाँ भी फ्री सरफेस ऐसा है तो ऐसे खींचेंगे तो यहाँ ये एंगल बनेगा, ठीक है, ये बनेगा इस तरीके से। अगर हम यहाँ खींचेंगे तो यहाँ ये खींचेगी अंदर की ओर, ये बर्तन पर खींच रहे हैं, और लिक्विड पर खींचेंगे तो ये इस तरीके से होगा, उसके सरफेस पर खींचनी है ऐसे, तब एंगल आपका यहाँ बनेगा, ठीक है ना। तो आपने देखा कि अलग अलग लिक्विड में अलग अलग तरीके से आपका जो एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट है वो बनता है। तो ये कब बनता है, जब आपका अंदर वाटर हो और ये आपका ग्लास हो। ये कब बनेगा, जब अंदर आपका मरकरी हो और जब आपका ग्लास हो। और ये कब बनेगा, जब ये आपका सिल्वर हो और यहाँ कोई भी लिक्विड हो, ठीक है, तब बनेगा। तो आपको ये चीज़ अच्छे से नोट करनी है। एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट दोस्तों क्या होता है, जब आप लोगों का बर्तन के फ्री सरफेस पर अंदर की ओर तथा लिक्विड की फ्री सरफेस पर अंदर की ओर कोई काल्पनिक रेखा इमेजिनरी लाइन खींची जाती हैं तो इन दोनों इमेजिनरी लाइंस के बीच जो एंगल बनता है वही आपका एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट होता है, ठीक है। तो जब दोस्तों आपके फ्री सरफेस की आकृति कैसी थी, अवतलाकार थी, कैसी थी, अवतलाकार, तो आपका एंगल कितना बनेगा, जो थीटा है वो कितना बनेगा। देखिए ये थीटा कितना है आपका, लेस देन नाइन्टी है, है कि नहीं है, नाइन्टी डिग्री से छोटा है। देख लीजिए नाइन्टी कब होगा, जब ऐसे यहाँ ये एंगल जब होगा नाइन्टी होगा, ठीक है, तो नाइन्टी से छोटा है। और यहाँ दोस्तों आपकी जो आकृति बनी थी वो उत्तलाकार बनी थी, कॉनकेव कॉन्वेक्स आपने पढ़ा होगा, ठीक है। ये उत्तलाकार लिखना था, ये क्या लिख गया, उत्तलाकार, ठीक है।
तब आपका थीटा कैसा बनेगा, थीटा देखिए यहाँ तो नाइन्टी है, नाइन्टी से भी पार है, यानी ग्रेटर देन नाइन्टी, ठीक है। और जब आपका फ्री सरफेस इस तरीके का होगा तो थीटा आपका नाइन्टी ही रहता है। तो ये आपको अच्छे से नोट करनी है दोस्तों, ठीक है। तो ये तीनों पॉइंट आप नोट करिए। चलिए अब जो थ्योरी मैंने नोट कर रखी है वो मैं आपको शो कर देता हूँ, तो उसको आप लोग क्या कर लेना, अच्छे से नोट कर लेना। I hope आपको समझ में तो आ ही गया होगा, ठीक है। चलिए तो ये है थ्योरी दोस्तों। संपर्क कोण यानी एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट क्या होता है, जब द्रव के मुक्त पृष्ठ यानी फ्री सरफेस, ये देखिए फ्री सरफेस पर स्पर्श रेखा खींची जाए तथा बर्तन की पृष्ठ पर द्रव की ओर, मतलब द्रव के अंदर की ओर स्पर्श रेखा खींची जाए, तो मैंने ये एक स्पर्श रेखा ये खींच दी, एक स्पर्श रेखा ये खींच दी, तो दोनों स्पर्श रेखाओं के बीच जो कोण बनेगा उसे हम लोग संपर्क कोण कहेंगे। तो ये थीटा हो गया, ठीक है। अब ये अलग अलग तरीके के लिक्विड के लिए है, क्योंकि फ्री सरफेस मैंने तीन तरीके के आपको बताए थे, उत्तलाकार, अवतलाकार और प्लेन, ठीक है। तो एंगल भी अलग अलग होगा। यहाँ जब खींचा तो थीटा हमें नाइन्टी से छोटा मिला और आकृति कैसी थी, अवतलाकार थी। और जब दूसरे में आपका मैंने मरकरी लिया था तो फ्री सरफेस ऐसे था, उत्तलाकार, और जब मैंने लाइन खींची इमेजिनरी लाइन तो मुझे एंगल दोस्तों ग्रेटर देन नाइन्टी मिला, ठीक है। और जब मैंने इस तरीके से खींचा तो मुझे एंगल क्या मिला, नाइन्टी मिला। तो ये तीनों कंडीशन आप लोगों को अच्छे से नोट करनी है। और ये कुछ पॉइंट यहाँ नोटेड हैं, अगर आप चाहें तो ये एक्स्ट्रा पॉइंट हैं और आपके नॉलेज के लिए हैं, तो नोट कर लेना दोस्तों। जो द्रव पात्र को भिगोते हैं उनका संपर्क कोण न्यून कोण होता है, मतलब नाइन्टी डिग्री से छोटा होता है, ठीक है, लेस देन नाइन्टी डिग्री। तो ये आप देखिएगा आपका वाटर है जिसमें क्या है, जो संपर्क कोण है, जो एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट है वो नब्बे से छोटा है और ये बर्तन की सतह को भिगोएगा। तो जब मैंने आपको कोहेजन और एडहेशन फोर्स बताया था तब बताया था कि पानी पीने के बाद जो ग्लास में आपका पानी का बूंद क्या है, चिपक जाता है, यानी कि वो बर्तन को भिगोएगा। और दूसरा क्या लिखा है, जो द्रव पात्र को नहीं भिगोते उनका संपर्क कोण अधिक कोण होता है, मतलब नब्बे डिग्री से बड़ा होता है। तो मैंने ये भी बताया था कि जब गिलास में मरकरी डालते तो ये बर्तन यानी गिलास को बिल्कुल भी नहीं भिगोता, ठीक है, और आकृति उत्तराकार होती है। तीसरा है दोस्तों, जो द्रव पात्र को बिल्कुल भी नहीं भिगोते उनका संपर्क कोण समकोण होता है। तो ये भी कंडीशन आप याद रखना कि मरकरी सॉरी जो आपका सिल्वर वाला पात्र होता है उसमें कोई लिक्विड भरता है तो वो नहीं भींगता है, ठीक है, और आकृति समतल होती है। तो ये चीज़ आप लोग अच्छे से नोट कर लीजिए, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं, ठीक है। हमने दो चीज़ें सीखी, पहले तो लिक्विड के फ्री सरफेस की आकृति और दूसरा एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट, ठीक है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों आप लोगों के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। चलिए अब दोस्तों हम कल पढ़ेंगे केशिकात्व यानी कि कैपिलरिटी, कैपिलरिटी राइज क्या होता है, ये सारी चीज़ें हम कल के वीडियो में सीखेंगे और बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों आप लोगों के लिए, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लेना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, ठीक है। चलिए तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and thanks for watching.